बगवान शिप के यूँ सभी रूपों की कोई ना कोई कहानी कोई ना कोई महत जरूर है परंतु सभी रूपों में भगवान शिप का भेरव अवदार सबसे विचितर है जिसे लेकर अलग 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 अवदारणाएं हैं जिस वजह से कई लोग भेरव भगवान से डरते भी हैं क्योंकि अधिकतर लोगों को लगता है कि भेरव बावा की पूजा करके लोग काला जादू करते हैं लेकिन उन लोगों को हम बता दें ऐसा कुछ भी नहीं है बलकि भेरव भगवा लोगों को न्याय दिलाने के लिए जाने जाते हैं उन्हें काशी का कोतवाल कहा जाता है काशी विश्वनाद मंदिर में जो शिव जी का प्रसिद्ध मंदिर है भहरव बावा काशी की रक्षा करते हैं भहरव बावा के दो अवतार हैं काल भहरव और बटुक भहरव शिव जी का भहरव मापार्वती की रक्षा करता है जहां भी मापार्वती के सती रूप के अंग वहां माता की रक्षा के लिए भगवान के भैरव ने अब्दाल लिया था। भैरव के प्रिशिद मंदिर्ये कुछ जैन में काल भैर बेहरव और लकन उमय बटक भैरव का मंदिर है। इसके अलावा काशी का काल भहरम मंदिर भी बहुत फेमस है, जो काशी विश्विनात मंदिर से कुछ किलोमीटर की दूरी पर इस्तित है, वही उत्राखंड में भहरबावा को गोलू देवता के रूप में पूजा जाता है, उनमें अभी अल्मूडा का चैत्य गोलू देवता मंदिर काफी प्रसिद्ध है, वहाँ जाकर लोग स्टंप पेपर पर अपनी इक्षा लिख कर आते हैं, ऐसा माना जाता है कि अगर किसी की कुंडली में शनी का प्रकोप है, तो काल भहरव की पूजा करने से वह प्रकोप कम हो जाता है, क्योंकि माना जाता है शनी देव का सामना केवल भहरवावा ही कर सकते हैं, क्योंकि वो भी न्याय के लिए जाने जाते हैं, भहरवावा का दिन रविवार और मंगलवार माना गया है, बहरबावा को अगर प्रशन करना है कभी भी किसी कुत्ते के साथ दोवार बिलकुल ना करें और कुत्ते को भर पेट खाना खिलाने से बहरबावा प्रशन होते हैं नेक्स नाइन स्पिरिच्वल से आकाश की रिपोर्ट झाल